हिंदू मान्यताओं के अनुसार सावन महीने का काफ़ी ज़्यादा महत्व माना जाता है। सावन के महीने में भोले अपने भक्तों से प्रसन्न रहते हैं। सावन में कई ऐसी तिथियां आती है जो इस महीने में और भी ज़्यादा खास हो जाती हैं। इस बार सावन जुलाई में शुरू हो रहा है और इसकी शुरुआत 6 जुलाई से हो रही है और समापन 3 अगस्त को होगा। इस श्रावण एक अद्भुत संयोग बन रहा है क्योंकि इस सावन की शुरुआत पहले सोमवार से ही हो रही है। वहीं सावन का अंतिम दिन भी सोमवार का ही दिन है। आज हम आपको बताते हैं कि शिवजी को क्यों प्रिय है श्रावण मास। आपको बता दें कि माता पार्वती ने शिवजी को पाने के लिए सावन में कठोर व्रत किए थे, जिसकी वजह से शिवजी प्रसन्न हुए। तभी से शिवजी को सावन का महीना बहुत प्रिय है। वहीं शिवजी के भक्त भी उन्हें प्रसन्न करने के लिए सावन सोमवार का व्रत रखते हैं। साथ ही ऐसा माना जाता है कि सावन में भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, आपकी सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाती हैं। शिव जी की पौराणिक कथाओं में से एक कथा जो सबसे ज़्यादा प्रचलित है, जिसके अनुसार सावन मास में माँ पार्वती ने भगवान शिव को अपने पति के रूप में पाने के लिए निराहार रहकर कई वर्षों तक व्रत किया था। फिर माँ पार्वती की उसी कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें आशीर्वाद देते हुए उनसे विवाह किया। इसलिए भी इस महीने पड़ने वाले प्रत्येक सावन सोमवार के दिन भगवान शिव के समान पति की प्राप्ति हेतु कुंवारी कन्याएं व्रत रखती हैं। साथ ही एक और पौराणिक कथा के अनुसार सावन माह में ही भगवान शिव पृथ्वी पर अवतरित होते हुए अपने ससुराल गए थे। वहां उनका स्वागत भव्यता और जलाभिषेक से किया गया था। तभी से माना जाता है कि हर वर्ष इस महीने में भगवान शिव पृथ्वी पर अपने ससुराल आते हैं, जिससे शिव भक्त उनके स्वागत में भगवान की आराधना करते हुए उनका आशीर्वाद और कृपा प्राप्त करते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.